सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आर डब्ल्यू ए के जैसा thumbnail क्रिएट करेंगे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये वाला thumbnail इस वीडियो में हम क्रिएट करेंगे। ये वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल है तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। इस वीडियो में आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगा जिससे आप ऐसा thumbnail बहुत आसानी से क्रिएट कर पाओगे। साथ ही साथ इस वीडियो में आपको इस thumbnail का PLP file भी मिलेगा, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक वॉच करना। सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आपका स्वागत है मेरे इस YouTube channel पे। चलिए शुरू करते हैं। सो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करे आज के इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं और आपको दिखाता हूं कैसे आपको thumbnail को क्रिएट करना है और कैसे आपको PLP file मिलेगा। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको thumbnail को क्रिएट करने के लिए अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे मैंने अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। यहाँ पे आपको सबसे पहले थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इमेज साइज पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली कस्टम पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद YouTube thumbnail को आपको सिलेक्ट करके ओके कर देना है। अब यहाँ पे आपको जो टेक्स्ट मिल रहा है इसको आपको सबसे पहले डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पे फिर से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपके जो गैलरी में फोटोज़ वगैरह होंगे वो सारे यहाँ पे खुल के आ जाएंगे। तो thumbnail को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे मैंने सारे मटेरियल को तैयार करके अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है। साथ ही साथ जो PLP file है उसको भी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो और इस thumbnail के मटेरियल को प्लस PLP file को डाउनलोड कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर लेना और सबसे पहले मटेरियल को डाउनलोड कर लेना। अब मटेरियल को डाउनलोड करने के बाद कैसे आपको thumbnail को क्रिएट करना है ध्यान से समझना। यहाँ पे मटेरियल को डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले इस वाले बैकग्राउंड वाले इमेज को आपको ऐड करना है। Then यहाँ पे आपको डन करना है। जैसे ही आप डन करोगे तो यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, प्लस पर क्लिक करना है। Then from gallery पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अगले इमेज को ऐड करना है। तो ये वाला शेप हम यहाँ पे ऐड करेंगे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे तो अपने शेप यहाँ पे आ जाएंगे। Then यहाँ पे नीचे आपको थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रॉल करने के बाद आपको रिलेटिव साइज पे आना है। Then इसको आपको फुल कर देना है। जैसे ही आप फुल करोगे then यहाँ पे आपका जो शेप होगा वो आपकी फुल स्क्रीन में यहाँ पे सेट हो जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको डन करना है। डन करने के बाद आपको लेयर पर क्लिक करना है और सिंपली यहाँ से इसको लॉक कर देना है ताकि ये अपनी पोजीशन से मूव ना करे। तो लॉक करना जरूरी है।
आप लोग देख पाओगे बहुत आसानी से आप यहाँ पे thumbnail को क्रिएट कर लोगे, कोई यहाँ पे आपको दिमाग नहीं लगाना है, बहुत आसान तरीका आपको बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से प्लस पे आना है, देन फ्रॉम गैलरी पे आपको अगेन आना है। अब यहाँ पे जो भी इमेज मैंने आपको दिए हैं एक एक करके सबको यहाँ पे ऐड करना है। अब यहाँ पे ये वाला जो क्वेश्चन मार्क है इसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे। देन सिंपली आपको रिलेटिव साइज पर क्लिक करना है और इसको भी फुल स्क्रीन में सेट कर लेना है। देन सिंपली डन कर लेना है। फिर से आपको इसको लॉक करना है। लॉक करेंगे ये अपनी पोजीशन से मूव नहीं करेगा। उसके बाद फिर से आपको प्लस पे आना है, फ्रॉम गैलरी पे आना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको अगले इमेज को ऐड करना है। सो इस वाले इमेज को हम ऐड करेंगे। आप सिंपली यहाँ पे अपन रिलेटिव साइज पे आएंगे और इसको यहाँ पे फुल स्क्रीन में सेट कर देंगे। अभी यहाँ पे मैंने इसको फुल स्क्रीन में सेट कर दिया। यहाँ पे आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आर डब्ल्यू ए के thumbnail में यहाँ पे उन्होंने अपना लोगो लगा के रखा है, जो चैनल का लोगो होता है। तो यहाँ पे मैंने जो दिल्ली पुलिस का लोगो है उसको यहाँ पे ऐड कर दिया है। आप चाहो तो अपने चैनल का लोगो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर लिया। देन सिंपली डन करेंगे। अब इसको भी यहाँ पे लॉक कर देंगे। बहुत आसान प्रोसीजर है। उसके बाद फिर से आपको प्लस पे आना है, फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है। देन अगेन से यहाँ पे आपको अगले इमेज को ऐड कर देना है। इसको आपको ऐड करना है। देन यहाँ पे आपको डन करना है। तो आपका जो इमेज है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब रिलेटिव साइज पे आके इसको भी आपको फुल स्क्रीन में सेट कर देना है। तो आपका इमेज यहाँ पे आ जाएगा। अब डन करने के बाद सिंपली यहाँ पे इसको भी लॉक कर देना है। सो यहाँ पे मैंने लॉक कर दिया। अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे ओवरऑल जो बैकग्राउंड है, जो शेप वगैरह है, उनको हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको अपने इमेज को ऐड करना है। उसके लिए आपको प्लस पर क्लिक करना है, देन फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है। अब यहाँ पे आपको अपना एक इमेज पीएनजी अपलोड करना है। जैसे यहाँ पे मेरे पास एक इमेज पीएनजी है तो इसको यहाँ पे अपन सेलेक्ट करेंगे, देन सिंपली यहाँ पे अपन डन करेंगे। ये अपना इमेज आ चुका है। अब यहाँ पे मैं इसको फुल स्क्रीन में सेट कर लेता हूँ ताकि ये सही पोजीशन पे सेट हो जाए। यहाँ से मैं कर लूँगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मेरा इमेज सेट हो चुका है। आप लोग मैनुअली भी इसको सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। अब यहाँ पे आपको डन कर लेना है। इमेज को सेट करने के बाद एक छोटा सा काम और आपको करना है। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, देन स्ट्रोक पर आपको आना है। उसके बाद इसको आपको इनेबल कर लेना है। अब इनेबल करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको फोर पर इसको सेट कर देना है, जो कि आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको डन कर देना है तो आपका जो इमेज है वो यहाँ पे सेट हो जाएगा। अब सिंपली आपको लेयर पे आके इसको लॉक कर देना है। तो ओवरऑल सारी चीज़ों का यहाँ पे अपन ने ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे बात आती है जो टेक्स्ट वगैरह है उसको आपको ऐड करना है। तो अब यहाँ पे आप अपने thumbnail में अपने हिसाब से जो भी टेक्स्ट ऐड करना चाहो उसको आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके लिए आपको बता देता हूँ कौन सा टेक्स्ट आपको यहाँ पे यूज करना है। उसके बाद आप अपने हिसाब से जो टेक्स्ट ऐड करना चाहो उसको ऐड कर लेना। सो यहाँ पे सबसे पहले हम प्लस पर क्लिक करेंगे। प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टेक्स्ट पर क्लिक करना है। टेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने टेक्स्ट आ जाएगा। अब इस पर आपको डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद यहाँ पे जो भी आप टेक्स्ट अपने thumbnail में देना चाहो उसको यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ दिल्ली पुलिस, ठीक है। यहाँ पे मैं टाइप कर लूँगा दिल्ली पुलिस, इसको यहाँ पे मैं टाइप कर लूँगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। दिल्ली पुलिस को यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ। सो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया है। अब टाइप करने के बाद सिंपली आपको ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पे आपका टेक्स्ट आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे ए वाले फॉन्ट पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद आपको फॉन्ट पर क्लिक करना है। फॉन्ट पर जैसे ही आप क्लिक करोगे then यहाँ पे आपको पिक्सल लैब में ये वाला फॉन्ट नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको माई फॉन्ट्स पर आना है। माई फॉन्ट्स पर आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करोगे then यहाँ पे आपको एक फॉन्ट मिलेगा, आपको दिखा देता हूँ। उस वाले फॉन्ट को आपको यहाँ पे यूज करना है। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये टेको बोल्ट करके ये फॉन्ट है, इसको आपको यूज करना है। Then simply आपको यहाँ से डन कर लेना है। अब यहाँ पे आपका जो फॉन्ट है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इस वाले फॉन्ट को भी मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना और अपने टेलीग्राम में ऐड कर लेना। तो उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अब सिंपली आपको कलर को चेंज करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। Then यहाँ पे कलर पर आपको क्लिक करके ग्रेडियंट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको प्लस पर क्लिक करना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले राइट साइड में सिलेक्ट करना है। अब सिंपली आपको कलर पे आना है। कलर पे आने के बाद यहाँ पे आपको डार्क रेड कलर को यहाँ पे चूज़ करना है। जैसे यहाँ पे मैं इस वाले कलर को चूज़ कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे मैंने इसको कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको दूसरे साइड में सिलेक्ट करना है। फिर से आपको कलर पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको लाइट रेड कलर को चूज कर लेना है। Then simply आपको ओके कर लेना है। सो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप चाहो तो यहाँ पे दूसरे वाले कलर को और ज़्यादा डार्क कर सकते हो ताकि देखने में सही लगे। अब इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे ओके कर लेना है। तो आपके जो टेक्स्ट का कलर होगा वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। तो इस तरीके से आपको चेंज करना है और इस वाले फॉन्ट को आपको यूज करना है। अब यहाँ पे आपको अपने हिसाब से इसको सेट कर लेना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो इसको यहाँ पे मैं सेट कर लेता हूँ, अभी आप लोग देख पाओगे इसको यहाँ पे मैंने सेट कर दिया। तो इस तरीके से आप इसको सेट कर लेना। Then उसके बाद जो भी फॉन्ट वगैरह यहाँ पे आपको ऐड करना है अपने हिसाब से आप ऐड कर लेना। तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ों को ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। सो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे जो भी सारे फॉन्ट थे उनको मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है, सभी को ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है, तो आपका जो thumbnail है वो यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है, then save as image पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करके अल्ट्रा आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद सिंपली सेव टू गैलरी पर क्लिक करना है, तो आपका जो thumbnail है वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। इसी के साथ साथ आपको बताना चाहूँगा, अगर आप PLP file के थ्रू thumbnail को क्रिएट करते हो तो यहाँ पे आपको इतना एडिटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, इतना टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आपको क्या करना है, जो टेलीग्राम पे मैंने आपको PLP file दिया है सबसे पहले आपको उसको डाउनलोड कर लेना है।
डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फाइल मैनेजर पे आना है। देन उसके बाद आपको अपने इंटरनल स्टोरेज पे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड फोल्डर पे आना है। देन यहाँ पे आपको टेलीग्राम फोल्डर पे आना है और यहाँ पे जो फाइल आपने डाउनलोड किया है वो एक जिप फाइल है, तो सबसे पहले आपको उसको अनजिप करना पड़ेगा। उसके लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे दोबारा से आपको एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे पासवर्ड पूछेगा। अब ये पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा, ये जो पासवर्ड है ये आपको इस वीडियो में कहीं भी मिल सकता है, तो वीडियो को आपको स्किप करके वॉच नहीं करना है। इसी वीडियो में आपको पासवर्ड मिलेगा। इस वीडियो में जो पासवर्ड आपको मिलेगा उस पासवर्ड को यहाँ पे आपको इंटर करना है। देन आपको एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करोगे तो आपका जो जिप फाइल है वो यहाँ पे अनजिप हो जाएगा और यहाँ पे आप इसको पिक्सल लैब पे यूज कर पाओगे। सो यहाँ पे फाइल अनजिप हो चुका है। चलिए अब इसको आपको यूज करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे फाइल को अनजिप करने के बाद आपको सिंपली अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पीएलपी पर क्लिक करना है। आप पीएलपी पर जैसे ही क्लिक करोगे तो जहां भी आपका पीएलपी फाइल है उस फोल्डर पे आपको आना है। जैसे यहाँ पे अपन डाउनलोड पे आएंगे, देन यहाँ पे टेलीग्राम पे आएंगे और जो भी अपना पीएलपी फाइल है सिंपली उसको अपन यहाँ पे ओपन करेंगे और सिंपली सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ओपन एंड ऐड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो आपका जो पीएलपी फाइल है वो आपके पिक्सल लैब एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे जैसे ही आप लेयर पे क्लिक करोगे तो आपको सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी और इनको आप एक एक करके बहुत आसानी से एडिट भी कर पाओगे, कस्टमाइज कर पाओगे, अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। तो यहाँ पे बहुत आसान है आपके लिए thumbnail को बनाना। तो इस तरीके से आप पीएलपी के थ्रू भी thumbnail को क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों मैं होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना। चैनल पे नए हो, आगे भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना ताकि नए आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो यार thumbnail का जो भी मटेरियल है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही साथ जो पीएलपी फाइल का पासवर्ड है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सो यार आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।